अगर आप पीछे जुके हुए हैं, तो आपके अंगों को बहुत नुकसान होगा किसी और पॉस्चर के बजाए, इस पॉस्चर में आप कहीं ज्यादा समय तक रह सकते हैं, यह आपके लिए सबसे आराम दायक है आपकी अपने शरीर और अपने मन को इस्तिमाल करने की क्षमता जबरदस्त रूप से बढ़ जाएगी अब आपके शरीर में आराम की बात की जाए तो यह हड्डियों में, मासपेशियों में, अंगों में और उर्जा में होता है अब अगर आप बस आराम कुर्सी में बैठें, तो आपके मासपेशियां आराम में होंगी पर आप देखेंगे कि अगर आप आराम कुर्सी में बैठें, तो आपके जोडों में हमेशा दिक्कत होगी क्या आपने इस पर गौर किया है? एक काम करिए, आप कार में ट्रैवल करिए इस तरह की एक रिक्लाइनिंग सीट में, आप देखेंगे की आप बुरी तरह ठक जाएंगे जब तक आप वहां पहुँचेंगे, अगर आप बस सीधे बैठें तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सिर्फ आपकी मासपेशियां आराम में होती हैं, असल में आप सिर्फ तभी स्ट्रेच करना चाते हैं, जब आपकी मासपेशियों में ठकान होती है, पर आपकी हड्यों को ये पसंद नहीं आता, आपकी हड्यां पूरी तरह से स्ट्रेच करना चाती हैं, लेकिन उन्हें ये आधा अधूरा पसंद नहीं, क्योंकि कंकाल प्रणाली पर बहुत स्ट्रेस पड़ता है सबसे बढ़कर आपके अंगों को ये बिल्कुल पसंद नहीं है यहां के सभी महत्वपूर्ण अंग कील से या नट बोल्ड से कसें हुए नहीं है ठीक है वो बस जालों में इस तरह लटके हुए है हाँ अगर आप ऐसे करें तो आपका लिवर हिलेगा हाँ या ना हाँ या ना आपका दिल भी ढीला लगा हुआ है कई तरह की जालियों में ये इस तरह लगा हुआ है अब अगर आप पीछे जुके हुए हैं खास तोर से जब आप गतिशील हो तो आपके अंगों को बहुत नुकसान होगा अगर आप गतिशील हैं तो आपको हमेशा ऐसे बैठना चाहिए सीधे तब आपके अंग एक बहतर स्टर के आराम में होगे आप उस आसन में बैठिये जो आपके लिए सबसे ज्यादा आराम दायक हो अच्छा होगा कि पालती लगाकर क्योंकि शरीर के लिए यही बहतर होता है यह ऐसा आसन है जहां शरीर का फर्ष के साथ अधिक्तम संपर्ख होता है तो स्वाभाविक रूप से एक स्क्वेर सेंटिमीटर या स्क्वेर इंच में पढ़ने वाला वजन सबसे कम होगा तो आपकी बैठने की क्षमता बहतर होगी क्योंकि वजन सिर्फ आपके कूलों पर नहीं आएगा बलकि फैला हुआ होगा उस वज़े से इस तरह बैठना आपको कहीं ज्यादा आसान लगेगा पालती लगाकर बैठने का उद्देश यह है कि यानि कि आपका वजन बटा हुआ है उस वज़े से आप अच्छी तरह से बैठ सकते हैं योग विज्ञान में न केवल आपके परम कल्यान के लिए शक्तिशाली साधन है बलकि ये आपके ततकाल स्वास्थे उपचार और रहत के लिए भी साधन भेंट करता है सडीलजा का अर्थ है धीले पन से पैदा हुआ न केवल मासपेशियों और कंकाल प्रणाली को धीला करना ये आपकी उर्जा प्रणाली को भी धीला करने के बारे में है ये आपके सिस्टम को तैयार और सक्री करने में मदद करता है दिशा संचालन इसे करने का एक आसान तरीका है ये चोट के खत्रे के बिना मास पेशियों की व्यायाम भी कराता है जोडों में उर्जा की गाठों का जमाव होता है तो उन्हें सक्री करने से सिस्टम में सब कुछ काम करने के लिए प्रज्वलित हो जाता है इन तीन सामगरियों का आपकी सांस, आपके विचार और आपकी जागरूपता अगर आप इन्हें सही तालमेल में इस्तिमाल करें तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके और आपके शरीर के बीच थोड़ी दूरी बन जाएगी अगर आपका शरीर और मन और आप एक दूसरे से दूर खड़े हो जाएं तब अचानक आप पाएंगे कि आपकी अपने शरीर और मन को उप्योग करने की एक शमता जबरदस्त रूप से बढ़ जाएगी अगर अभी आपको एक से दस तक गिनना हो सबसे अधिक है दस अगर ऐसा है और अगर आप इस शरीर से जुड़े हुए हैं या इसमें शामिल हैं तो आप एक से कम हैं ये इस थिति में हैं अगर ये दो चीजें दूर हो जाएं तो अचानक से आप इसे पूरे दस तक ले जा सकते हैं आपकी मन और शरीर को उपयोग मिलाने की क्षमता इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि औरों को आप लगभग असाधारन मनुष्य लगेंगे पर मैं आपको बता रहा हूँ ये मनुष्य है ये असाधारन मनुष्य होने के बारे में नहीं है ये महसूस करने के बारे में है कि मनुष्य होना असाधारण है हाँ, मनुष्य होना कोई साधारण चीज नहीं है जाए जाए, जाए जाए, जाए.